हेलो साथियों कैसे आप सभी मैं विवेक एक बाफ फिर साब सभी साथियों का आपके अपने परिवार एक्जामपुर में हर दिख स्वागत करता हूं हमें एक्जामपुर का लमसे करांती तो साथियों पैन और अपनी कोपी लेकर तयार हुजाईए एक और बहतरी शांदार सी इस करेंट अफेर्स की क्लास के लिए आज का कंटेंट बहुत ही बढ़िया है एकदम मलूक कंटेंट है अगर आपने थोड़ा सा ध्यान दिया कमेंट्स को छोड़ कर तो आप लोग निश्चीती बहुत को सीख कर जाओगे क्लास में ही बहुत सारी चीज़े आपको याद कराने की मेरी कोशिस रहती है इसलिए राज्य या कोई महाद्वीप या कोई देश जब रोजाना आता है तो मैं रोजाना उतना ही डीप कराता हूँ जिससे की आप लोग बार बार लिखो तो आपको भी याद हो जाएं वो स यारी यह कभी भी रुकनी नहीं चाहिए चाहे आप गरीब हैं चाहे आप अती गरीब हैं चाहे आप किसी भी हालात में हो लेकिन जो आपकी महनत है जाबके मंजिल की और की यात्रा है यह रुकनी नहीं चाहिए चलिए बच्चा आज क्या पहला कुश्य आ जाता है बहुत एनिमल और काली गर्दन वाली क्रेन को राज्य पक्षी घोशित किया है तो याद रखिया साती जो अपनी लद्दाक यूनियन टेरिट्री है इसने हिम तेंद्वा जो होता है इसनों लेपर्ड को अपना राज्य पश्यू जिससे आप इस्टेट एनिमल कहोगे और ब्लैक थ इसका से उतर हो जाएगा लद्दाक हिम तेंद्वा राज्य पश्यू और काली गर्दन वाली जो क्रेन होती है ये साती राज्य पक्षी इन्होंने घोशित किया है तो देखिये हिम तेंद्वा की बात करें तो हिम तेंद्वे का वैग्यानिक नाम होता है पैंठेरा उनसि आप सभी जानते हैं कि भारत का पहला हिम तेंदुआ सरक्षण केंद्र ये साती उत्राखंड में उपन हो रहा है कहाँ पर उपन हो रहा है उत्राखंड में UNDP के साहता से भारत का पहला इसनों लेपड कंचर्वेशन सेंटर उत्राखंड चलिए सेकिंड बात करें हम लोग इसमें तो जो ब्लैक नेग्ड क्रेन होती है इसका वेग्यानिक नाम होता है ग्रस निगरी कूलिस ये इसका वेग्यानिक नाम है ताब से वेग्यानिक नाम पूछ सकता है वलरेबल होती है तिबती पठार अर्थात जो लगदा का चांग थांग प ये इसनो लेपड का नाम है वेज्ञानिक हिम तेंदुए का और ब्लैक नेड क्रेन काली गर्दन वाली ये जो क्रेन है इसका नाम हो जाता है वेज्ञानिक ग्रस निग्री कोलिस यहां तक कोई दिक्कत चलिए अब अपने लग्दाक की बात करते हैं तो लग्दाक हमारा एक यूनियन टेरिटरी है लग्दाक क्या है एक यूनियन टेरिटरी 31 अक्तुबर 2019 को जम्मु कश्मी राज्ये का विभाजन करके लग्दाक को एक सेपरेट एक अलग संग शासित प्रदेश का दरजा दिया गया इसमें दो जिलें और Jarpus की राज़दानी है लेहे और कारगिल यहां का जो प्रशासरिक अधिकारी है सबसे बड़ा वो होता है उप राज्येपाल जिसको लेफ्टिनेट गवर्नर कहते है जो वर्तमान में आरके माथुर राधा कृष्ण माथुर है कौने साथी राधा कृष्ण माथुर याद रखेगा भारत का सबसे बड़ा नेशनल प कहां पर एक कुश्यक बकुला रिन पोचे एरपोर्ट है तो अगर आप से पुछा जाता है कुश्यक बकुला रिन पोचे एरपोर्ट कहां पर है तो खटाक सुत्तर दे दोगे कि लद्दाख में कहां पर है साथी लद्दाख में यह एरपोर्ट है तो 31 अक्तुबर 2019 को इस हमें जरूरी होती है तो लिख लीजे साती लद्दाख और इसको उतारिएगा सबसे पहले लद्दाख के प्रमुक मठ लिखिए यह कुश्यन अकसर आ जाता है तो सबसे फेमस मठ है यहां पर हैमिस मठ दूसरा हो जाता है लिकिर मठ तीसरा हो जाता है अलची ए लसी एच कौन सा मठ हो जाता है कौर्जुक मठ क्या कह लेखा हैमिस लिकिर अलची कौर्जुक पाचवा हो जाता है डिसकिट डिसकिट मठ डिसकिट मठ चलिए कौन कौन से होगे हैमिस मठ लिकिर अलची कौर्जुक डिसकिट मठ विलकुल साई एक हो जाता है यहां पर जांगला साथवा हो जाता लामा यूरू मठ तो यह कितने हो गए यह आपके पास साथ बहुत महत्मपूर यहाँ पर मठ हो जातें उतारते चलिएगा हैमिस लिकिर अल्ची कौर्जुक डिसकेट जांगला और लामा यूरू के लिए चलिए यहां के निरत्य कर लेते हैं क्या कर लेते हैं निरत्य या डांस कर लेते हैं तो डांस में आ जाता है यहां पर एक शोंडोल डांस कौनसा डांस आ जाता है साथी शोंडोल दूसरा जाता है इस्पाव डांस यह कौनसा डांस होता है इस्पाव निरत्य तीसरा आ जाता है साती जाबरो निरत्य कौन सा निरत्य आ जाता है जाबरो लिखा क्या क्या लिखा शॉंडोल डांस इसपाओ डांस शॉंडोल डांस इसपाओ डांस जाबरो निरत्य लिख लिए बिलकुल सही मेंटोक डांस मेंटोक निरत्य मेंटोक निरत्य शॉंडोल इस पाओ जाबरो मेंटोक कोथोक कोथोक चेनमो करके डांस हो जाता है कोथोक चेनमो करके एक यहां पर डांस हो जाता है तो शोंडोल इस पाओ जाबरो मेंटोक और एक आपका हो जाता है कोथोक चेनमो लिख लिजे इनको यह आपके कुछ नरत्ते हो जाते ही लगदा के फेमस सिदने आ जाता है आपका हैमिस लेखिर अलची कॉर जुक डिसकिट जांगला लामायुरू हैमिस लेखिर अलची डिसकिट लामायुरू जांगलो और चुक यह आपके कुछ यहां के फेमस मत हो जाते शॉंदोल इस्पावां जाबरो मेंटोक कोथोक चैनमों यह यहां के कुछ नरत्य हो जाते है उसके बाद बाद जाता है साथी लगदाख गया जाता है अगे सो तो लग्दा का एक उस्सव होता है डौस मोचे कहते हैं इसको क्या कहते हैं डौस मोचे उस्सव डैस मोचे भी कह देते हैं डैस मोचे उस्सव दूसरा हो जाता है यहां पर दूसरा हो जाता है साथी यहां पर लोसार मोचसव क्या हो जाता है लोसार यह तिबती नववर्स हो सिंधु दर्शन उत्सव चोथा साती यहाँ पर हैमिस महुसव हैमिस मठ में मनाया जाता है जिसको हैमिस महुसव कहते हैं तो एक क्या हो गया डौसमोचे जिसको हम लोग डैसमोचे भी कह देते हैं एक हो जाता है लोसार सिंधु दर्शन हो जाता है हैमिस हो जाता है एक यहा साका दावा भी होता है, क्या होता है साति साका दावा, साका दावा महुसब या साका दावा उस सब तो यह क्या हो जाते हैं, के कुछ famous उस्सव हो जाते हैं डॉसमोचे डी ओएस डॉसमोचे डी ओएस मोचे लोसार सिंदुदर्शन हैमिस मिलकुल सही हैमिस साकदावा और टक टोक और कर लीजिए टक टोक उस्सव यह भी पूछ सकता है आपसे तो छह यहां के प्रमुक उस्सव हो जाते हैं कि यहां के साती कुछ famous उस्सव हो जाते हैं याद रखिएगा सबसे अधिक उचाई परिस्थित सबसे अधिक उचाई परिस्थित सबसे अधिक उचाई परिस्थित उचाई परिस्थित मोटो रेबल रोड जहां पर आप वाहन चला सकते हैं वह लगदाख में ही हैं मोटो रेबल रोड और हमारी जो भारतिय वायू सेना हैं इसने सबसे उचाई पर एर ट्रेफिक कंट्रोल जहां से करते हैं सबसे उचाई परिस्थित एटी सी टावर लगाया है क्या लगाया है एटी सी टावर यह लगदाख में लगाया है तो सबसे दिक उचाई परिस्थित मोटो रेबल रोड और हमारी जो भारतिय वायू सेना है इस पिटी सीट आबर कहां पर लगा गया है लद्दाक में याद रखिएगा यहाँ पर दो रामसर स्थल यहाँ पर क्या है दो रामसर सायिट जिने बोलतें आप यह कह सकतें अंतर राष्ट्रे महत्तव की आद्रभूमी एं क्या है आद्रभूमी पहली है सो मुरूरी कौंसे आ आपको बताए जाना है कि जो इस सो मरोरी जील है ये कौन से पानी की है खारे पानी की या मिठे पानी की दूसरी आ जाती है सो कर जील दूसरी कौन से आ जाती है सो कर इसे 2020 में माननेता मिली है सो कर इसमें दो जील आती है एक होती है स्टार्ट इस्पुक ये जो जील होती है ये fresh water की होती है, fresh water या मीठे पानी की, और इसका जो second भाग है, उसे सोकर कहते हैं, ये hyper saline, खारे पानी की जील है, और याद रखिएगा, जो सो मोरोरी जील है, ये साती मीठे पानी की, या आप ये कह सकते है, fresh water लेक है, कैसी लेक है, fresh water, ये दो रामसर साइट है, और यहाँ पर अक्सर चर्चा में रहने वाली एक पैंगोंग जील भी आपको मिलती है, जो भारत और चीन दोनों में है, भारत और चीन में की सीमा में फैली हुई है, और ये साती खारे पानी की है, ये saline water है, समझे मेरी बात, लेकिन याद रखिएगा, जो पैंगोंग सो है, ये अं और चीन में इसके उपर विवाद रहता है, क्योंकि ये दोनों की सीमा में, सोमरोरी और सोकर, ये दो जील लदाक की रामसर साइट है, ये लदाक की कैसी साइट है साती, ये लदाक की रामसर साइट है, यहाद तक किसी को कोई दिक्कत, लदाक में किसी को किसी प्रकार की द जब लिखी रहे हो तो यहाँ पर दो लिख लीजिए लग्दाख के बांध लग्दाख के बांध तो यहाँ पर एक बांध हो जाता है इसको लिख लीजिए यह सुरू नदी पर है कौन सी नदी पर सुरू नदी कारगिल में यह है सुरू नदी कारगिल चलिए दूसरा जाता साती दुम्खर दुम्खर यह लहेमी पढ़ता है दुम्खर और निम्मो बाजगो निम्मो बाजगो निम्मो बाजगो यह दोनों सिंधु नदी पर इंदस्रिवर परें यह इंदस्रिवर परें लिख लीजिएगा तो चूतक बांध जो है यह साती सुरू नदी परें कहां पर कारगिल में और दुम्खर और निम्मो बाजगो यह सिंधु नदी परें दुम्खर और निम्मो बाजगो याद रखिएगा बहुत बढ़िया तरीके से यह सुरू में और दुम्खर और निम्मो वाजगो यह कहां पर हो जाता है यह सिंदु नदी पर हो जाता है इंदस कौन से एरिया में लेवाले एरिया में यहां तक किसी को कोई दिक्कत यहां तक किसी को कोई परेशानी आगे बढ़ें चलिए अपना अगला आ जाता है अगला कुशन कह के मुख्य न्यायधीस की बात नहीं कर रहे हम किनकी बात कर रहे हैं मुख्य न्यायधीस के अत्रिक्त अभी क्या है कि नो नई जजों की न्युक्ति हुई है और इन नई जजों की न्युक्ति के बाद में सुप्रीम कोट में सीट जो है वो अन्य न्यायधीसों की फुल हो ग नियुक्त न्याधेशों की कुल संख्या कितनी हैं समझे री बात बिलकुल सही कितनी सती 33 अभ हम लोग आगे बढ़ते हैं चलिए अभी नौ ने जज़ों ने शपत ली है तो अन्य जजों की संख्या बढ़के होगी है 33 जिसमें तीन महिला जजवी शामिल है इसमें पूछेंगे कि 33 में महिला जजों की संख्या कितनी है तो आप को को गए तीन जो नहीasy पतले अब कि इसमें कारियल अब अब बोपन हैता की महिकित भारत के मुख्य नैदीस एन वी रमन्ना सहाब ने देखिए ये जो शपत है या तो भारत के राष्टपती या उनके द्वारा न्यूक्त कोई व्यक्ती तो उन्होंने भारत के चीफ जेश्टिस को इसके लिए अधिकारी करक्खाए कि आप इनको शपत दिला सकते हैं सुप्रीम कोट के कुल स्विक्रित संख्या जो है वो 34 है जिसमें 33 अन्यन्याइधीस हो जाते हैं और एक भारत के चीफ जेश्टिस ऑफ इंडिया तो कुल मिला के 33 प्लस वन कितने हो जाते साथी 34 हो जाते हैं कितने हो जाते 34 ये तो तीन महिला हैं एक बार इनको देख लेते सुप्रीम कोट के बारे में और बहतरीन तरीके से पूर्ण पढ़ेंगे देखें एक जेश्टिस हेमा कोहली जेश्टिस बीवी नागरतना आप सभी जानते हैं कि 2027 में जेश्टिस बीवी नागरतना भारत की मुक्या नयाइधीस पिर्था महिला मुक्या नयाइधीस पुछेगा हाल ही में जो चार जजों की जो मतलम नो जजों की न्युक्ति हुई है सुप्रिंग कोट में उसमें कौन महिला जज न्युक्त नहीं हुई हैं पहला कुश्टिस तो हिमा कोहली बीवी नागरतना और बेला तरवेदी बेला तरवेदी तो याद रखेगा साथी ये तीन जेस्तों न्युक्त हुई हैं महीला लेकिन रेखा शर्मा ये कोई महीला जेज न्युक्त नहीं हुई है एक कुश्यन तो आपसे यहां से पुछेगा सिंपल सिंपल दूसरा जेश्टिस एसो का विक्रमनाथ जेके महाईश्वरी सीटी रवीकुमार एमेम सुंद्रेश और पी एस नरसिम्मा इनमें साथी बाकी तो जजिसे लेकिन एक सीनियर एडवोकेट पी एस नरसिम्मा ये एक सीनियर एड़ोकेटे जिने न्युक्ती दी गई है बाकी सभी हाई कोट के जजीजें जिनको सुप्रिम कोट में लाया गया है जश्टिस बीवी नाग रतना याद रखिएगा वर्स दोहचार सत्ताइस में ये भारत की प्रित्थम महिला मुख्य न्याइधीस बनेंगी भारत की प्रित्थम महिला मुख्य न्याइधीस दोहचार सत्ताइस जश्टिस बीवी नाग रतना अब सुप्रीम कोट की बात करते हैं सुप्रीम कोट की हम लोग साती बात करते हैं इसको लिख कर चलिए देखे सुप्रीम कोट जो अफ इंडिया है तो भारत में एक कानून आया था 1935 में सुप्रीम कोट की बात करें भारत का उचितम न्याले कहते हैं सुनिये तो एक भारत सरकार अधिनियम आया था 1935 में आया था आपने भी पढ़ा होगा जिसक पर हमारा संविधान आधारित है तो भारत सरकार अधिनियम 1935 में आया गौर्मेंट आफ इंडिया एक्ट इसके इस अधिनियम के तहट एक अक्टूबर 1937 को पूरे भारत के लिए कोट के न्युक्ति हुई जिसको फेडरल कोट आफ इंडिया कहा गया क्या कहा गया भारत का संगिय न्यायले या फेडरल कोट आफ इंडिया नाम से इसको जाना गया फेडरल कोट आफ इंडिया भारत आजाद हो जाता है हमारा संविधान लागू हो जाता है संविधान लागू होने के दो दिन बाद 28 जनवरी समविधान लागू होने के दो दिन बाद 28 जनवरी 1950 से 28 जनवरी 1950 को यही फेडरल कोट ओफ इंडिया जो है इसका गठन सुप्रीम कोट ओफ इंडिया नाम से कर दिया जाता है तो सुप्रीम कोट ओफ इंडिया या भारत की उचितम नियाले का गठन हो जाता है तो कोई कुछे भारत की उचितम नियाले का गठन की कब हुआ तो 28 जनवरी 1950 यतो धर्म इस्ततो जै यतो धर्म इस्ततो जै ये क्या हो जाता है साथी इसका मोटो हो जाता है 28 जनवरी 1950 अगर आप संवीधान में देखोगे कि संवीधान में शुरुवात में याद रखिएगा सुप्रीम कोट में कुल जजों की संख्या जो थी कुल जजों की संख्या तो कुल जजों की संख्या साती सात थी जब ये 26 जनवरी 1950 को हमारा संवी धान लागउ हुआ था तो कितनी संख्याती 7 थी आज भी अगर आप संवी धान में देखोगे तो ये संख्या कितनी लिख्य हुई है 7 एक बार कुष्यन आ चुका है कि हमारे संवी धान में सुप्रेम कोट में जजों की संख्या कितनी लिखे हुई है साथ लेकिन संसद को ये शक्ति दी गई कि संसद इस संख्या को बढ़ा सकती है तो 2019 में अपनी शक्ति का प्रियोग करके संसद ने वर्तमान की बात करें तो लिखते रहना कुल संख्या कितनी कर दी 34 जिसमें 33 अन्य जज एक भारत के मुख्या नयाधीस तो कुल मिला के कितनी होगे 34 अब आप से कुश्यन कैसे पूछेगा कि भारत के मुख्या नयाधीस के तरिक्त कितनी जज है 33 कुल जज कितनी है 34 इस बात को आप लोग अच्छे से आद रखेगा 28 जनवरी 1950 को फेडरल कोर्ट अफ इंडिया का गठन सुप्रीम कोर्ट अफ इंडिया नाम से हो जाता है संभी धान में कुल जजो की संख्य अगर आप देखोगे साथ लेकिन संसद को शक्ती दी गई जिससे नंबर अफ जजिस 2019 में बढ़ाए गए और कुल बढ़ा के संख मुख्य न्यायाधीस तो भारत के जो मुख्य न्यायधीस है साथी वो एनवी रवन्ना करके हैं एनवी रवन्ना जो की भारत के 48 में मुख्य न्यायधीस है कौन से साथी 48 में 48 में मुख्य न्यायधीस है याद रखिएगा अगर आप इनकी सेलरी की बात करोगे कि इनको त इंडिया को 2,80,000 रुपे मिलते हैं क्या मिलते हैं 2,80,000 रुपे और जो सुप्रीम कोट के अन्य न्याय धीस होते हैं सुप्रीम कोट के अन्य जज होते हैं उन्हें 2,50,000 रुपे मिलते हैं क्या मिलते हैं 2,50,000 रुपे सेलरी के तौर पर मिलते हैं हमारे संवीधान का भाग 5 पार्ट अध्याय 4 अनुच्छेद 124 से लेकर 147 तक ये किससे जुड़ा हुआ ऐसा थि ये सुप्रीम कोट की जुड़ा हुआ है ये किस से संबंदित है सुप्रीम कोट तो हमारे संविधान का भाग पांच जिसमें यूनियन की बात संग की बात हो रही है और संग में न्याय पाली का संगिय न्याय पाली का तो वो अनुचिद 124-147 सुप्रीम कोट आदी से संबंदित है तनक्वा कितनी है CGI की 2,80,000 लेकिन एक सिस्टम होता है जिसको कॉलेजियम सिस्टम कहते हैं क्या कहते हैं कॉलेजियम की सलहा पर कॉलेजियम की सलहा पर इस कॉलेजियम में एक तो भारत के मुक्य न्याय धीस होते हैं और चार सुप्रीम कोट के वरिष्ट तम न्याय धीस होते हैं जो इनसे छोटे ले सुप्रीम कोट के वरिष्ठतम नयादीस यह सलहा देते हैं तब राष्टपती न्युक्त करते हैं इस चीज़ को आप लोग गौर कीजिएगा अब हम कुछ महत्तपूर अनुचेद देख लेते हैं सबसे पहले आज जाता है अनुचेद 124 अनुचेद 124 तो अनुचेद 124 मे गठन की बात हुई है अनुचेद 124 में इसमें साथी अनुचेद 124 में क्या हो जाता है सुप्रीम कोट का गठन जो इतने जजों से मिलकर बनेगा उसमें सात जज ही लिख रखा है याद रखियेगा उसमें सात ही जज लिख रखा है इस चीज को आप लोग बहुत अच्छे से समझ जाईएगा कि उसमें साथ ही जज, सारे का सारे इसमें साथ जजों के बारे में ही लिख रखा है, तो सुप्रीम कोट का गठन, ये बात हो रखिये, एक बात याद रखियेगा, इसमें योग्यता ये भी अनुचेट 124 में ही है, तो पहली बात की भारत का नागरिक, पहली बात की व्यक्त स्टी भारत का नागेरी खोना चाहिए एक चीज जरूर आप लोग याद रखिएगा कि सुप्रीम कोट का जज़ बनने के लिए न्यूनתम आयूं नहीं दी गई कि सुप्रीम कोट का ज़ज बनने के लिए आप लोग इसमें इंट्रेस्ट ले भी रहे हो सुप्रेम कोट का जज बनने हे तू सुप्रेम कोट का जज बनने हे तू न्यूनतम आयू की आवश्यकता नहीं न्यूनितम आयू आवश्यक नहीं कि वही आपके 35 साल या 30 साल होनी चाहिए कोई भी minimum age इसमें जरूरी नहीं है यही पर आपसे क्या कह रखा है कि यातो साथी जो व्यक्ति चुना जा रहा है उसने हाई कोट में 5 वर्स लगातार जज रहा हो हाई कोट के भारत के किसी भी हाई कोट या एक सधिक हाई कोट में लगातार 5 वर्स वो जज रहा हो या उसने हाई कोट में 10 वर्स अधिवक्ता एडवोकेट के तोर पर कार्य किया हो लगातार तब वो बन सकता है या तीसरा वो व्यक्ति राष्टपती की नजर में एक विधी मामलों का जानकार हो राष्टपती की नजर में राष्टपती की नजर में विधी मामलों का जानकार विधी मामलों का उच्छ जानकार है उच्छ जानकार विधी मामलों का उच्छ अतला कानून का बहुती कोई बड़ा जूरिष्ट है, एमिनेंट जूरिष्ट है, तो इस व्यक्ति को अधिक्तम आयू की बात भी इसी में कह रखी है, अधिक्तम आयू कि जब तक ये जज बनी रह सकते हैं, तो 65 वर्स, हाई कोट के 62 वर्स तक और सुप्रीम कोट के जज, चाहे वो चीफ जेस्टिस हों, चाहे अन्य न्याय धीसों, वो कितरे साल तक जज बनी रह सकते हैं, तो आप लोग सभी लोग याद रखेगा, वो 65 वर्स तक जज बनी रह सकते हैं, कितरे वर्स तक साथी, ये लोग 65 वर्स तक जज बनी रहते हैं, इस चीज को आप लोग अच्छे से समझ जाईएगा, आ अनुछेट 126 में आ जाएंगे तो इसमें क्या जाते साती कारिय कारी मुख्य ने आएधिस अक्टिंग Chief Justice कारिय कारी मुख्य ने आएधिस जब 127 में आ जाएंगे आप लोग तो इसमें ad hoc judge की बात आ जाएगी कि जब कभी कोरम पूरा नहीं होता सुप्रीम कोट में तो हाई कोट से एड होक जज हाई कोट से तदर्थ नियायधीस की निपती की बात आ जाएगी तदर्थ नियायधीस की बात करेंगे यहाँ पर थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे अनुच्छेद 128 में तो रिटार्ड सेवा निवरत जो रिटार्ड हो चुके हैं अगर जरूरत पढ़ रही है तो सेवा निर्वत जो नियायधीस है रिटार्ड नियायधीस उनकी भी सेवाएं को समय के लिए ली जा सकती है अनुच्छेद 139 में सुप्रीम कोर्ट कोर्ट ओफ रिकॉर्ड है अगर कोई आप से पूछे कि मैं कोर्ट ओफ रिकॉर्ड क्या होता है जरा बताना मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट कोर्ट ओफ रिकॉर्ड है तब क्या कहोगे कि सुप्रीम कोट कोट ओफ रेकॉर्ड कोट ओफ रेकॉर्ड कार्थ होता है कि अब मानना अगर कोई इसका आदेस नहीं मानना आदेस नहीं मानता कंटेंट करता है कोट ओफ कंटेंट जिसको बोलते हैं तो अब मानना के लिए डंड देने की शक्ति है अब म Supreme Court डंड दे सकता है Court of Contempt के लिए तो जिस Court को Court of Contempt के लिए अवमानना के लिए डंड देने की शक्ति होती है ऐसे Court को Court of Record कहा जाता है ऐसे Court को आप लोग क्या कहते हैं ताप कोगे साथी Court of Record कहते हैं अनुच्छेद 130 पर आ जाओगे तो इसके बैठरे के स्थान कहां पर है दिल्ली और बाकि अगर सुप्रीम कोट के Chief Justice चाहें तो वो राश्टिपती की पूर्वनुमती से किसी और स्थान पर भी इसका बेंच लगा सकते हैं इसकी आरंविक अधिकारिता कर्थ होता है साथी Primary Jurisdiction तो याद रखिएगा केंद्र राज्जे के बीच में अगर कोई विवाद होता है राज्जे राज्जे के बीच में कोई विवाद होता है एक तरफ कैई राज्जे मतलब एक से अधिक राज्जे और एक तरफ केंद्र सरकार अगर इनके बीच में कोई विवाद होता है तो इस विवाद का निप्टारा कौन करता है इस विवाद का निप्टारा साथी अपना सुप्रीम कोट करता है 132, 133, 134 ये तीनों जो हैं इससे हटकर हो जाती है 133 में अगर आप मुख्य तोर पर देखोगे तो सिविल मामलों में अपील कर सकते हैं आप हाई कोट के मामलों के खिलाप सिविल मामलों में अपील कर सकते हैं अनुचेद 134 की बात करेंगे डांडिक मामलों में और 132 में भी अपील होती है जहां पर कोई विधी का प्रिशन होता है विधी का प्रिशन है तो जो अपना हाई कोट है वही मामले को सुप्रीम कोट भेज देता है और यहां पर हाई कोट के मामलों के खिलाब अपील की जाती है क्या की जाता है साथी अपील की जाती है इसके बाद में अपना आ जाता है साथी 136-135 नहीं करेंगे इसमें आपका SLP Special Leave Petition आ जाती है क्या जाती है साथी Special Leave Petition 137 अनुचेद 137 इसमें आ जाता है Review इसमें क्या जाता है साथी Review अगर सुप्रीम कोड चाहे तो अपनी ही निने का पुनर विलिकुन कर सकता है Review कर सकता है अनुचेद 149 में रिट आ जाती है जो इसे रिट जारी करने की शक्ती दी गई है तो रिट जारी करने की शक्ती इसको यहीं से मिली है आगे अनुचेद 141 आ जाता है अनुचेद 141 में सिंपल है कि इसके जो आदेश हैं वो सभी कोट पर लागू होते हैं सभी नियाल्यों पर लागू हो जाती अनुचेद 142 में most important अनुचेद 142 संसद के समान कानून बनाने की सकती संसद के जैसे कानून बनाने की सकती अगर कहीं पर विधी का मामला होता है लोका मामला होता है अनुच्छेद 143 ये हो जाता है 173 में राश्टपती द्वारा सलहकारी राश्टपती द्वारा जो किसी मामले पर सलहा ली जाती है सलहा किसी कानून के प्रिशन पर सुप्रीम कोड से सलहा ली जाती है तो इसको नोट कर लीजे 130 में स्थान दिल्ली 131 आरंबिक प्राइमरी जूरिश्डिक्शन या इसका ओरिजिनल जूरिश्डिक्शन भी कहते हैं जिसके लिए सुप्रीम कोट का गठन हुआ था तो केंदोर राज्ये क्योंकि हमारा जो देश है ये एक अर्ध संगिय धाचे पराधारित है जिसमें केंदोर राज्ये में कुछ ही शक्तियों का बटवारा है और केंदोर राज्ये में अगर कोई विवाद होता है तो सुप्रीम कोट उसका निप्टारा करता है 132 अपील हाई कोट आदी भेजते हैं और यहां पर व्यक्ति यह सिविल मामलों और डंड बनाने की शक्ति 141 आदेश सभी नियाले उपल लागू 149 मेरिट 137 मेर रिव्यू तो यह आपका कुछ सुप्रीम कोट से जुड़ी हुई जानकारी है यहां तक किसी को कोई दिक्कत यह सब आप लोगों ने नोट किया यस यह नो में बताईए यह सभी आप लोगों ने न क्यारमेंट की लेकिन न्यूनतम मिनीमम एच नहीं होती जैसे गवर्नर राष्टपत्य पराष्टपती के लिए इस सब के लिए पैतिस्वर्स होती है लेकिन इसके लिए कोई मिनीमम एच नहीं होती 20 साल 25 साल 30 साल का व्यक्ति भी बन सकता है अगर बनने की बात है एक बार चीजें तो यही सब लिखा हुआ है अगला कुशन आ जाता है आपका कि भारत का पहला राज्य जो अपने सभी राज्य के लोगों को मुफ्त पानी अभी जब सरकार पानी मुहिया कराती है तो इसको कहते वाटर कनेक्शन देती है वाटर कनेक्शन में आप जितना जल खर्च करते हैं उसका आपको पैसा देना पड़ता है कुछ जेगे दिल्ली आदी में कुछ लिटर तक मुफ्त भी दे दिया जाता है तो भारत का पहला राज्य जो लोगों को मुफ्त पानी दे रहा है और इसमें 16,000 लिटर तक मुफ्त पानी उप्लब्द करानी की बात है ये वो राज्य भी है जो रेवीज फ्री है भारत का पहला राज्य जहां पर कुट्टे की काटने से रेवीज नहीं है तीसरी चीज ये वो राज्य भी है जिसने जल जीवन मिशन का टार्गेट सबसे पहले पूरा किया है तो याद रखीगा साती गोवा कौन सा राज्य है ये बचाओ योजना भी इन्होंने पानी बचाओ योजना भी शुरू किये कि पानी जादा होगा तो फिर मुफ्त पानी देने में कोई परेशानी नहीं आएगी 16,000 लिटर तक की खपत के लिए घरों से कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा अब आज आता है याद रखेगा जल जीवन मिशन 2019 में कें सरकार ने लौंच किया पचपल लीटर पिर्ती व्यक्ती इस आकड़े को याद कर लिजेगा आज ऐसे आकड़े दूँगा लेख पालम अगर वो कुश्य ना है तो आके बता देना पचपल लीटर पिर्ती व्यक्ती पिर्ती दिन नल से जल ग्रामिड इलाकों के लिए ये टारगेट सरकार ने रखा था और कब तक 2024 तक तो इसको सबसे पहले प्राप्त करने वाला 2024 से पहले इसने प्राप्त कर लिया ये गोवा ही था जिसने जल जीवन मिशन के टारगेट को पूरा किया है जल जीवन मिशन के टारगेट को इन्होंने पूरा किया है पच्पल लिटर प्रती व्यक्ति प्रती दिन स्वक्ष पानी नल से जो टैप वाटर होता है 2019 से मैं ये जल जीवन मिशन सुरू हुआ था उसके बाद मैं बात करें चलिए गोवा ने और भी कही काम किये जिसमें लोग लिखें तो गोवा ने क्या किया गोवा की बात कर लेते हैं कि गोवा ने साथी रेवीज फ्री भी है रेवीज फ्री होने वाला पहला राज्य है रेवीज मुक्त होने वाला प्रतम राज्य है रेवीज मुक्त होने वाला आप ये कह सकते हैं प्रथम राज्य चलिए मरीन क्लेश्टर भारत का प्रथम मरीन क्लेश्टर जिसको कहते हैं जहां पर समुंदर से जो उत्पाद होते हैं उनको बनाने वाली या उनसे समंदित कमपनी मरीन क्लेश्टर पहली बार यहीं पर जब कि अंतर राष्टे गुजरात के गिफ्टे सिटी में अगर भारत के पहले मरीन क्लिश्टर की बात करें तो कहां परे गोवा में कहां परे साथी गोवा में चलिए अरे सब के लिए आएगा गुरुपडी गगनी आदव तुम बाबली पूछो बावू अरे ये करंट बाता है मैं तो एक मतलव आकड़ों की बाता हूं कि आकड़े किस आग्जाम में जचाद सुनते तो हो नहीं मेरीन क्लिश्टर भारत का पहला रेत बाभा हून 14 सो बाख attack लेत टीला पार्क कहते हैं क्या है ते साथी तका टीला पार्क या भारत का पहला सेंड डिउन पार्क ये भी कहां पर अपने गोवा में हैं चलिए गोवा की बात करें राजधानी हो जाती है पणजी गोवा की राजधानी क्या हो जाते पणजी लिख लीजिएगा मांडोवी नदी के किनारे मांडोवी नदी के किनारे गोवा की लिसीट विदान सभा की 40, लोग सभा की 2 और राज्य सभा की 1, यहाँ पर दूद सागर जरना, हिवले जरना और हरवेलं जरना यहां के प्रमुक जरने हो जाते हैं, तो पढ़जी क्या हो जाते हैं, इनकी राज़दानी हो जाते हैं, यह कौन सी नदी के किनारे हैं, क्या कर्ट कहा जाता है अग गोवा के बारे में लोग और जानकारी लेते हैं गोवा समझे मेरी बात गोवा के बारे में याद रखिएगा 1510 में यूशूफ अदिल सहा से विजापुर का जो सुल्टान था यूशूफ अदिल शहा से युशूफ आदिल सहा से जो की कहा था वीजापुर का राजा था वीजापुर का सुल्तान से पूर्तगालियों ने इसे अपने कबजे में ले लिया गुवा को पुर्तगालियों ने कबजा किया पुर्तगालियों ने कबजा किया और पंद्रे सो दस में 1408 में में पुर्तगाली पहली बार आई थे भाई वासको डिगामा पुर्तगाल का था न 1408 में में पहली बार केरल आया था केरल के काली कट जमूरीन के यहां पर और 1510 होते होते 12 साल के अंदर इन्होंने बीजापुर के यूसूफ आदिल सहा से ये इन्होंने हतिया लिया कब जा कर लिया और 1510 से लेकर 1961 आजादी की सबसे पहले पुर्तगाली आए सबसे बाद में गए 1961 ओप्रेशन विजय के द्वारा फोज भीज कर गोवा को स्वेतंत्र कराया गया गोवा को क्या करया गया पुर्तगालियों से आजाद गोवा क्या हुआ आजाद हुआ गोवा आजाद होने के बाद में यूटी हो गया यूटी से पूर्ण राज्य बनाने के लिए 1967-68 में यहां पर एक जन्मत संग्रे होता है आजाद भारत में एक मात्र जन्मत संग्रे सिर्फर सिर्फ गोवा में हुआ है और जादत लोगों ने पूर्ण राज्य बनाने की बात कही तो 30 मई 1987 को 30 मई 1987 गोवा पूर्ण राज्य बन जाता है गोवा क्या बन जाता है फुल इस्टेट या गोवा को पूर्ण राज्य का दरजा दे दिया जाता है गोवा को पूर्ण राज्य का दरजा दे दिया जाता है ओप्रेशन विजे के द्वारा गोवा को पूर्टगालियों से मुक्ति दिलाई गई थी समझे मेरी बात अब गोवा की और दो तिन चीज़ें करते हैं इसमें गोवा का आप लोग समसे पहले फूल बताईए गोवा का फल बताईए गोवा का पक्षी बताईए गोवा का पशु बताईए बताईए फड़ा के निरत्य गोवा के निरत्य तो लेखिए देखनी डान्स देखनी निरत्य है कुनबी निरत्य है कुनबी डान्स धन्गर डान्स दन्गर डान्स चोथा हो जाता है गौफिन रत्ते गौफिन रत्ते लिखिए फड़ा फड़ देखनी डान्स कुनभी डान्स धन्गर डान्स देखनी डान्स कुनभी डान्स धन्गर डान्स बिलकुल साई फुगदी लेंप ढालो फुगदी भी बहुत महत्तों होता है फुगदी ढांस फुगदी फुगदी लेंप निरत्य लेंप निरत्य ढालो ढांस डी एच ए एलो फूल की बात करेंगे तो जैसमीन चमेली का फूल चमेली का फूल समझे मेरी बात फल की बात करोगे काजू केशू पक्षी की बात करोगे तो इसमें बुल-बुल आ जाती है क्या जाती है बुल-बुल और पशो की बात करोगे तो जो अपना ये क्या मुलते है बोस गौरस करके एक होता है यह आजाता है जिसको गौर कह देते हैं यह गौर भेंसा ठीक है तो जैसमीन चमेली का फूल यहां का फूल होता है राज के फल की बात करें काजू पक्षी बुलबुल पशो हो जाता है गौर देखनी, कुनभी, धनगर गौप, फुगदी, लेंप और ढालो, यह क्या हो जाते साथी यहां के मुखे, निरत्ते हो जाते अगर हम लोग उत्सब की बात करें कि भई गौवा के उत्सब तो गौवा का एक उत्सब हो जाता है साथी, शिमगो एक गौवा का उत्सब हो जाता है शिमगो शिमगो एक गोवा का उत्सब हो जाता है साथी साओ जाओ साओ जाओ उत्सब साओ जाओ उत्सब एक यहां का उत्सब हो जाता है शिमगो हो गया साओ जाओ उत्सब हो जाता है और एक हो जाता है साथी थिरी किंस फिश्ट थिरी किंस फिश्ट उसके लाबा गोवा कार्णीवल, सनबर्न ये तो होते होते है यहां की जो अधिकारिक भाषा होती है यहां की अधिकारिक भाषा साथी कौंकडी होती है देवनागरी लिपी में यहां की अधिकारिक भाषा कौंकडी होती है और वो भी कौन से लिपी में देवनागरी लिपी में चलिए याद रहिएगा यहां पर एक बंदरगाहा है साउथ गोवा में पढ़ती है यह साथी जुवारी नदी के महाने पर जुवारी नदि और इसी भगवान महावीर मौलम नेसनल पार्क में दूद सागर जरना है एक चीज़ याद रखिएगा दूद सागर जरना है एक जुआरी नदी को जो कि साउत गोवा में है इसके किनारे वासकोडिगामा अधी शहर भी है जुआरी नदी और मांडोवी नदी को जोडने के लिए एक नहर होती है क्या होती है नहर जिसको केमबर-जुआ नहर भी कह देते हैं इसका स्पलिंग डेख लें न केमबर-जुआ कहनाल यह दोनों नदी準備 को पूर्ती एक किसको मान्डोवी जो की उत्री गुए में नौर्थ गुए सउध गुए तो नोर्थ में क्या हो जाते मान्डोवी जिसके किनारे पनजी है और साउथ में जुआरी इन दोने को जोड़ने के लिए एक कंबर जुआ के नाल है कौनसी के नाल है कंबर जुआ तो मरमगव बंदरगाह जुआरी नदी के महाने पर भाशा कौंकडी देवनागनी लिपी में उस सब शिमगो साउजाओ थ्रीकिंग्स जबकिन रत्य हो जाते देखनी कुनभी धनगर गौप पुगदी लेंप और ढालो फूल जैसमीन फलकाजू पक्षी बुलुबुल पशुगौर 1987 में पूर्ण राज्य का दर्जा और पुर्त गालियों ने आदिल शाही डायनिश्टी से कब छीना था ये भी बता दीजिए सन 1510 में साल 1510 में कि यहां तक किसी को कोई दिक्कत यहां तक किसी को कोई परिशानी के लिए चीज़ें आगे बढ़े चलिए तो गोआ के बारे में यह सारी जानकारी अगला कुश्यन मोश्ट मोश्ट इंपोर्टेंट पूरा ध्यान देना साथी इस कुश्यन पर आप लोगों के लिए बहुत इंपोर्टेंट कुश्यन है देखे भई एक अंतराष्टे संस्ता होते हैं जिसको रोबो बैंक कहते हैं हर साल रोबो बैंक जो देरी होती है पुरी दुनिया में जो मिल्क दूदुत पर आधारित कंपनी होती है इनकी एक रैंकिंग निकालती है कि किस कंपनी के उकात कितनी है तो इसके हिसाब से दुनिया की सबसे बड़ी डेरी कंपनी कौन सी है दुनिया की टॉप 20 डेरी कंपनियों में रोबो बैंक क के हिसाब से दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी कौन सी है तो याद रखेगा साती ये फ्रांस की कंपनी है लेक्टेलिस दुनिया की सबसे बड़ी दुख्द कंपनी रोबो बेंक की जो 2021 की ग्लोबल टॉप 20 है इसमें सबसे बड़ी कंपनी कौन सी है लेक्टेलिस है साती अप जो अमूल है ये दुनिया में 18 नंबर पर है इसकी दो रेंक घट गई है पहले जो इसकी रेंक थी वो 16 थी तो लेटेलिस टॉप 20 डेरी कमपनियों में सब से उपार है चली बच्छा अब इसकी बात करते हैं दूद उत्पादन की बात करेंगे कि प्रती व्यक्ति भारत में क कितना है तो लेटेलिस फ्रांस की कमपनियों बी 23-23 बिलियन डॉलर का इसका कारोबार है जबकी अमूल ये ब्रांड है इसके जो मूल कमपनियों जिसके अंदर ये काम करते हैं जैसे गूगल की मूल क्या है ऐलफाबेट गूगल उसका एक ब्रांड है इसी तरीके से कोपरेटिव मिल्क मार्केटिंग फेडरेशन जी सी एम एम एफ यह वो संस्थाय जिसकी ब्रांड है अमूल जैसे इसकी कई ब्रांड हो सकती हैं तो अमूल अठारवी स्थान पर है पंच पॉंट तीन अरव डॉलर का सालना कारूबार है तो यह कंपनी लगबग साड़े ती थी वो 16 नंबर पर ती अमूल की पिछले साल रैंक कितनी थी जोलवें थी तो अब कितनी घट गई है माइनस दो कितना कारूबार है पांच पॉंट चीन ब्लिएन डॉलर बड़ी कंपनी लेक्टेलिस दूसरे नंबर पर पहले नेसले थी अब नेसले सेकंड पर आ गई है डेरी फार्मर्स ओफ अमेरिका तीसरे नंबर पर डेनोन एक चीद देखें हैं टॉप पांच में दो कंपनिये फ्रांस की डेनोन फिर पांच में पर यली और इस तरीके से अगर आप देखो होगे तो हमारी जो भारत की अमूल है यह साथी 18 वे नंबर पर है जी सी एम म म फ तो यह चीज किलियर हो जाती है कि पहले सोले थी आप घटके माइनिस माइनिस की त्री हो गई एहां अपहले हो गई आप हम है आनंद आनंद एक शहर भी ये जिला भी ये कहां गुजरात में मिल्क उत्पादन लिमिट्ड मिल्क उत्पादन लिमिट्ड इसको शोट में अमूल कहते हैं अमूल की जो मूल ब्रांच थी वो 1940 में तरी भूबन दास पटेल इसके संस्थापक थे तरी भूबन दास पटेल वल्ला भाई पटेल जी के उन्होंने जब इनको गाइड किया तो तरी भूबन दास पटेल ये अमूल के संस्थापक है अगर आता है कि अमूल के संस्थापक क और उसमें एक नाम वर्गीज कूरियन का होता है और ऑप्शन में त्रिभूबंदास पटेल भी होते हैं तो अच्छे सयाद कर लीजिएगा अमूल के संस्थापक कौन एक बाल लिखकर बताईए त्रिभूबंदास पटेल 1949 से वर्गीज कूरियन जुड़े थे डॉक्टर वर्गीज कूरियन ये कब जुड़े थे 1949 से जुड़े थे इसका मतलब ये इसके संस्थापक नहीं थे लेकिन इन्होंने अपना इंजिनिरिंग दिमाग लगा कर अमूल को सफल बनाने में इनका सबसे बड़ा योगदान था और इसी योगदान को लेकर जब 1965 में 1965 जुलाई 1965 में जब साती नेशनल डेरी डवलम्मेंट बूर्ड का गठन हुआ जब यह नारा दिया था जयज्मान जयकिसान तब हरित किनांती की भारत में शेर्वात हुई तो नेशनल डेरी डवलप्मेंट बूड डवलंट बूर्ड राष्ट्रे डेरी विकास जए नेडी इसके प्रत्थम चैर्मेन parse यसके प्रत्रम चैर्मेन जो न्युक्त किया गय सास्त्री जी के कहने पर डॉक्टर वर्गीज पूरियन को ही इसकी कमान सौपी गई थी और डॉक्टर वर्गीज पूरियन के नित्रतम में ही 13 जनवरी 1970 से साथी उप्रेशन फ्लड बारत में जिसे श्वेत करांती कहते हैं उसका कोड नेम उप्रेशन फ्लड था जिसको आप श्वेत करांती कहते हैं जिसमें दूद का उत्पादन बढ़ाने से संबंदित कारिये किये गए एंडी डीबी की देखरेख में डॉक्टर वर्गीज कुरियन इसका हेड़कॉर्टर आनंद में ही है गुजरात आनंद में इसका हेड़कॉर्टर है किसका नेशिनल डेरी डवलम्मेंट बूर्ड तो याद रखिएगा 1965 में नेशिनल डेरी डवलम्मेंट बूर्ड कब कहा पर हेड़क्वार्टर कहा पर गुजिरात में इसके प्रिथम चेर्मेन को ने डॉक्टर वर्गीज कूरियन और इनी की देखरेख में 1970 से ओपरेशन फलड जिसको श्वेत करांती कहा जाता है क्या कहा जाता है साथी श्वेत करांती याद रखेगा 26 नवंबर डॉक्टर वर् करेंगे तो एक जून को अंतर राष्टिय दुगद दिवस होता है अंतर राष्टिय दुगद दिवस हो जाताustовा कि अगर हम लोग देखें कि 2019-20 में भारत का जो दूद का उत्पादन था वो कितना था तो याद रखेगा साथी डोहचार उन्नीस बीस में एकोनोमिक सर्वे के अनुसार इसको अंडरलाइन कर ले ना आर्थिक सर्वेक्षण जो आता है हर साल भारत का आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार एकोनोमिक सर्वे के अनुसार भारत में दूद का जो उत्पादन था साती भार आर्थिक सर्वेक्षण के अ उसार तो दुखदू उथपादन दुखदू उथपादन में भारत व्रड में नंबर एक है दुखदू उतपादन एक सो चौणावे पॉइंट आठ मिलियन टन था कितना था साथी 194.8 मिलियन टन लिख लीजे कितना 198.4 सोरे 198.4 चौरान में चार आठ हो बदल गया तो 198.4 मिलियन टन था कितना था साथी 198.4 अर्था तब यह कह सकते हैं कि पिछले साल से 5.7% की व्रद्धी पिछले साल से 2018 से 5.7% की व्रद्धी और अगर हम यह कहें कि पिर्ती व्यक्ती दूद की उपलब्ध था यह बहुत साथी व्रद्धी हमारे भारत में कितना दूद उपलब्ध है इसके अनुसार तो याद रखेगा साथी 407 ग्राम मोश्ट इंपोर्टेंट 407 ग्राम अगर पर कैपिटा दूद की अविलिबिल्टी देखोगे 407 ग्राम दूद उत्पादन में भारत कौन से नंबर पर है पहले नंबर पर और भारत के राज्ये देखोगे तो पहले नंबर पर उत्तर प्रदेश दूसरे पर राज्थान यह भारत के दो टौप 2019 वीस में 2019 वीस में जो दूद का उत्पादन रहा है वो साती 198.4 मिलियन टन 2019 से कितना उपर है 5.7 परसेंट और पिर्ति व्यक्ति पर कैपिटा अवेलेबिलिटी ओफ दूद अवेलेबिलिटी ओफ मिल्क कितनी है तब क्या कोगे 407 ग्राम कैने साथी 407 ग्राम यहां पे किसी को कोई दिक्कत है किलिए है अंतर्राष्टिय दूद दिवस एक जून 26 नवंबर राष्टिय दूद दिवस भारत में सबसे अदा दूद को उत्पादन करने वाला राज्य उत्तर प्रदेश दूसरे नमबर पराईस्थान और पिर्टी विक्ती दूद के उपलब दिता 407 ग्राम यह अकड़ा लेखपाल के लिए अती महत्वपून है लेखपाल के लिए अती महत्वपून यह जो अकड़ा है क्योंकि आपके लेखपाल के पेपर में इसमें साती किर्सी पशूपालन सिचाई तो पशूपालन में दूद और दूद से कुषिन पिछले बार भी प पूचा जाएगा तो यह आकड़ा आप लोग याद रखेगा अगला कुशन आ जाता है चलिए यह तो सब हमने पढ़ दिया बिम्स्टेक देशों के किरसी विशेशग्यों के साथ आठीवी बैठक की मेजवानी यह किस देश ने की है बिम्स्टेक के जो देश है साथ देश इनके जो एग्रिकल्चर एक्सपर्ट है किरसी विशेशग्यों इनके साथ आठीवी बैठक की मेजवानी यह भारत ने की है बिम्स्टेक के साथ देश है इन साथ देशों की किरसी विशेशग्यों की किरसी विशेशग्यों जो एग्रिकल्चर के एक्सपर्ट होते है उनक में बिम्ष्टेक के जो साथ देश हैं उन्हों ने इसमें मेजबानी की है हजारों बार बार बताया एक उच्छेंज जुरूर पूछेगा कौन सा बिम्ष्टेक का नहीं है और पैट में पूछा गया था तो एक्सपट बांगलादेश भूटान इंडिया नेपाल स्रे लंका मियनमर थाइलेंड एक दो तीन चार पांच छे साथ इन साथ देशों ने इसमें मेजवानी की है इसमें हिस्सा लिया है और भारत इसकी तरफ से जो अध्यक्षता हुई है भारत की तरफ से वो आई सी ए आर के मुखिया डॉक्टर तिरलोचन भारत के किरसी अनुसंधान परी का गठन होता है इसकी फुलपॉर्म देख लीजिए बे ओफ बंगाल बंगाल की खाड़ी इनिशियेटिव फूर मल्टी सेक्टोरल मतलब विभिन छेत्रों में टेक्निकल एंड एकोनोमिक प्रोध्योकिकी और आर्थिक सहयोग के लिए यह विम्ष्टेक की फुलपॉर्म जब किसके सेक्रेटरी जनरल यह तेंजिन लेकपाल हो जाते भूटान के बीबी आई एम एन एस्टी तो बंगलदेश भूटान इंडिया मेंनमार नेपाल स्रीलंका थाइलेंड यह साती इसके सात देश हो जाते हैं विम्ष्टेक के कितने सदस्य देश हैं सात सदस्य बिम्ष्टेक 14 6टरों में सहियुक के लिए बनाएं वर्तमान में कितरे ने सहीवग होता है लिए आप सभी लोग शेयर जरूर कर दीजल Siya और नौड़्स बनाते चलना जिसरे एक優्टान को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन दबाकर आप लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए बिम्ष्टेक बेयो बंगाल इनिशेटिफ पुर्मर्टि सेक्टोरल टेक्निकल एंड एकोनोमिक कोपरेशन साथ सदस्य देश चौदे छेत्रों में सहयोग हेड़क्वाटर ढाका हेड़क्वाटर ढाका चली बच्चा इससे कुछ समय पहले बिम्ष्टेक के एक मंत्री स्तरिय बैठक भी हुई थी उसकी मेजवानी स्रिलंका जिसमें जैसंकर विदेश मंत्री ने हिस्सा लिया था अभी तक इसके चार स समिट हो चुके हैं बिम्ष्टेक का जो पहला समिट था वो थाइलेंड की राजधानी बैंक कॉक में हुआ था 2004 में बना 1997 में लेकिन पहला समिट 2004 फिर 2008 में नई दिल्ली ने फिर 2004 में म्यानमार और फिर साती 2018 में नेपाल की राजधानी काठवांडू में 2022 में इसका अंका के कोलंबो शहर में आयोजित होगा के लिए चलिए आगे बढ़ जाते हैं अगया जाते हाल ही में अंतर राष्टिये खगोलिये संग इंटरनेशनल एस्ट्रोनोमिकल यूनियन यह वह संस्था है जब कोई नया प्लानेट खोजा जाता है कोई नया गिरह या किसी का क चंद्रमा यह सब खोजे जाते हैं तो उसके नामकरण का जो कार्य करती है यह इंटरनेशनल एस्ट्रोनोमिकल यूनियन अंतर राष्टे खगोलिये संग होता है कि मानद सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारती है अंतर राष्टे खगोलिये संग के औररी मे हमें साथी दौर जे अंग चुको दौर जे अंग चुको याद रखेगा दौर जे अंग चुको यह अंतर राष्टे खगोलिये संग के मानद सदस्य के रूप में चुने जाने वाले प्रत्थम भारती है जो कौनसा ग्रे बोना ग्रे कौनसा हमारा सौर मेंडल का पहले हमा दोर्जे अंग्चुक का संबंध कहां से है तो केंदर शासित प्रदेश साथी लद्दाक से है इन्होंने लद्दाक में एश्ट्रो फोटोग्राफी के माध्यम से ये जो अपने प्लानेट सितारे आदी होते हैं इस्टार साधी इनकी फोटो आदी लेकर लद्दाक में खग पोलिये संकी बात करेंगे 28 जुलाई 1919 में इसके स्थापना हुई है कि है रूण तर पर है हैडकोर्टर कहां पर ए साथी पेरिस हो जाता है याद रखिएगा युनेसको का हैडक क्वाटर भी कहां पर है फ्रांस की राजजानी पररेश ओए CD का headquarter भी कहां पर है Paris अगर आप देखोगे तो UNESCO UNESCO और OECD जो इस संग्ठन है इन दोनों का headquarter कहां पर हो जाता है Paris अध्यक्ष इविन वेंड डिसोक डच नीदरलेंड के और जनरल सेक्रेटरी टेरेसा लागू इसका कोई मतलब नहीं है इतना आप लोग अच्छे से याद रखिए चलिए दोर जे आंग चुके अगला कुश्यन आ जाता है किस देश में छटे पूर्वी आर्थिक मंच सिस्ट इस्टर्न एकोनोमिक फॉरम ये 2015 में एक संस्था एक तरीके से एक बैठक आयुजित की गई है कि जो पूर्वी राज्जे हैं जो पूर्वी देश हैं उनके economy उनके अर्थ विवेस्था के बारे में discussion के लिए एक ये Eastern Economic Forum आयुजित की जाती है तो इसके छटे समीलन का आयुजन ये साती रूस कर रहा है इसके छटे सम्मिलन का यूजन कौन कर रहा है रूस छटे पूर्वी आर्थिक मंच शिकर सम्मिलन बहुत अच्छे से आद के लिजेगा छटे पूर्वी आर्थिक मंच शिकर सम्मिलन का यूजन ये रूस में हो रहा है तो आपको ये पूरा याद करने की जोड़त नहीं होत कारा किया जा रहा है समझे मेरी बात कहां पर रूस एरे अगस्त बारवी इंद्र एक्सरसाइज हुई है क्या हुई है 12 इंद्र एक्सरसाइज यह रूस में आयुजित हुई है 12 इंद्र एक्सरसाइज यह कहां पर आयुजित हुई है साथी यह रूस में आयुजित हुई है 12 चल्थ इंद्र एक्सरसाइज ये रशिया में आयुजित हुई है मिखाईल मिशुष्टीन इनके प्रधानमंत्री है रूबल इसकी मुद्रा विलादी मीर पुतिन राष्टपती मौस्कावा नदी के किनारे मस्को इसकी राजदानी हो जाती है यह है एक बार आप लोग इसे देख लीजेगा यहाँ पर कामा चटका पठार यह बहुत ही फेमस कामा चटका पठार है कामा चटका पठार तीनों और से समुंदर से घिरा हुआ जो हम लोग विलाडी वोश्टोक की बात कर रहे थे हम लोग जो विलाडी वोश्टोक की बात कर रहे थे यहाँ पर यह वि जाड़ी वोश्टोक को जोडने वाली ट्रांस साइबेरियन रेलवे लाइन दुनिया की एक ही देश के अंदर दुनिया की सबसे लंबी रेलवे लाइन वो रूस में इस्थित है यहीं पर लडोगा जील उनेगा जील लडोगा उनेगा जील एशिया की सबसे गहरी है दुनिया की सबसे गहरी ये बेकाल जील रूस जो है ये दो महादीप में फैला है ये साती यूराल परवत जो है यूराल परवत के अधर एशिया आ जाता है ये साइबेरिया वाला हिस्सा और इसके अधर यूरोप आ जाता है यूरोप का सबसे बड़ा देश रूस क सबसे उसर Anda यूरोप का सबसे उचा परवत यह पर आप देखोंगे तो यह कैस्पियन सागर जिसमें साती यह वोल्गो ग्राड यहां पर वोलगा नदी यूरोप की सबसे लंबी नदी यूरोप की सबसे लंबी नदी तो यह लोग आप लोग अच्छे से याद करके चलिएगा आर्किटिक मिसाइल आर्किटिक उपगर्यादी को जो लॉंच किया था ये आर्किटिक के उपर नजर रखने के लिए ये रूस ने ही लॉंच किया था चलिए ब् अगला कुछ ना जाता है भारत और किस देश के बीच संयुक्त प्रसिक्चण अभ्यास काजिन्द 21 का पाँचवां संस्क्रण ये एक से दस सितंबर तक आयोजित किया जा रहा है काजिन्द ये काजिन्द का पाँचवां संस्क्रण होगा काजिन्द का पाँचवां ताब से पूछाए कि काजिंद किसके तो मेरी बास समझ लीजीगा ये बहुत important आपके लिए बताईए साथी काजिंद का किसके साथ काजिंद किसके साथ जो काजिंद है ये किसके साथ exercise की जा रही है काजिंद exercise exercise जो है साथी ये किसके साथ की जा रही है बिलकुल सही देगे सयुक्त अरव अमिरात के साथ तो exercise जायत तलवार exercise जायत तलवार ये नेवी की है किसकी है नेवी की है इसी के साथ exercise डेजर्ट फ्लेग डेजर्ट फ्लेग इसमें एरफोर्स ने भाग लिया था इंडियन एरफोर्स ने सयुक्त अरव अमिरात ने फ्रांस और भारत के साथ exercise वरुण में भी हिस्सा लिया था जो नेवी के exercise होती है exercise वरुण में भी हिस्सा लिया था तो ये कुश्यन पूछ सकता है कि पहला फ्रांस और भारत के लावा वरुण exercise में हिस्सा लेने वाला किर्गिस्तान के साथ होती है खंजर जो की आठवी किर्गिस्तान में हुई है आठवी जो हुई है वो किर्गिस्तान में हुई है जिसकी राजदानी बिश्केक हो जाती है किर्गिस्तान की राजदानी क्या हो बिश्केक हो जाती है खंजर आठ तो याद रखीएगा ये जो काजिंद है ये साथी किसके साथ होती है कजाकिस्तान के साथ होती है किसके साथ होती है कजाकिस्तान तो खंजर आठ ये किर्गिस्तान बिश्केक में आई जित हुए संयुक्त अरब अमिरात के साथ जैत तलवा इसी के साथ UAE ने फ्रांस और भारत के exercise वरुण में हिस्सा लिया है किसमें लिया साथी exercise वरुण में हिस्सा लिया है जो की निवी की exercise हो जाती है आगे इसमें बात करेंगे यह कजाकिस्तान में ही आयूजित हो रही है यह कहां पर आयूजित हो रही है कजाकिस्तान में जिसम जबकि खंजर का आठवा खंजर का आठवा चलिए साथियों कजाकिस्तान की राजदानी नूर सुल्तान मुद्रा हो जाती है टेंगे मुद्रा क्या हो जाती है टेंगे नूर सुल्तान इनकी राजदानी है और मुद्रा क्या हो जाती है टेंगे नूर सुल्तान का पुराना देश आपको दिखाई दे रहे हैं यह हो जाता है कजाकिस्तान यहां पर किर्गिस्तान हो जाता है जिसकी राजदानी बिश्केक हो जाती है इधर देखोगे तजाकिस्तान तजाकिस्तान जिसकी राजदानी दुशान भी हो जाती है क्या हो जाती है साती दुशान भी इसकी राज्ञानी हो जाती है तजाकिस्ताँ विदर देखोगे उज्वत्तान जिसकी लाजञणी जाती लिफпа तक कि युद्ध के दी तुर्टमेंस्तान तुर्टमेंस्तान तूर्टमेंस्तान कि राज्ञणी क्या हो और तुरकमिनिस्तान इनी सीमा कैश्पियन सागर से लगती है इस चीच को आप लोग बहुत अच्छे से समझ के चलिएगा अगया जाते भारत के सिक्चा मंतरी धर्मिंद्र परधान ने NCRT के 61 स्थापना दिवस को संबूधित किया NCRT का 61 स्थापना दिवस पुछा भारत के वर्तमान सिक्षा मंत्री तो मनसुक मंडाविया ये भारत के साथी स्वास्ते मंत्री है अश्वनी वैशनम रेलवे IT संचार मंत्री है भुपेंद्र यादव परियावरण वन जलवायू परिवर्तन मंत्री है तो कौन रहेगे धर्मेंदर प्रधान याद रखिएगा भारत के वर्तमान एजूकेशन मिनिश्टर या सिक्षा मंत्री कौन है धर्मेंदर प्रधान है विद्यामृत मुश्यनते करके यह NCRT का धेवा के हो जाता है मोटो हो जाता है NCRT का स्थापन देवास 61 1961 में इसकी स्थापन होई थी नई दिल्ली मुख्या रिशी केस सेनपतिस के डारेक्टर है रिशी केस और अध्यक्ष भारत के सिक्षा मंत्री धर्मेंदर प्रधान धर्मेंदर प्रधान चलिए तो याद रखेगा NCRT National Council of Educational Research and Training Education में रिसर्च और ट्रेनिंग के लिए इस संस्ता का गठन किया गया सिलेबस आदी निर्धारित करती है राश्टिय सेक्षिक अनुसंधान एवं प्रिसिक्षन प्रिसद परिशद NCRT रिशी के सेनापती इसके मुख्या है रिशी के सेनापती पुछा है BSF के 29 महानिदेशक यह हमने कली ही कल लिया था पंकज कुमार सिंग मैं फिर से बता दे रहा हूँ जबकि संजया रोडा ITVP या दे न पंकज कुमार सिंग BSF के 29 महानिदेशक में हमने बात कर ली थी यादे न चलिए अगले कुषिन पर आ जाते हैं हाल ही में कौन सा शहर फुली वेक्सिनेटेड शहर बन गया है या देश का पहला जिला जिसने COVID-19 वेक्सीन की पहली खुराक के साथ 100% 1st डोज 100% 1st डोज 100% 1st डोज समझें मेरी बात चलिए वेरी गुड पूरा अब इसमें क्या है ना इसमें क्या ही सारी चीज़ है इसमें अलग-अलग इसमें दे रखें जैसे किरल का वाइनाड भी है अपना नोईडा भी है तो इसमें अब अलग-अलग तरीके से कुशन जैसे इसमें क्या है अब इन्होंने क्या दिया है इंडिया इंदोर विकम 1st डिस्टिकिन कंट्री तो इसे हिसाब से ले लो जब सारी वेक्सिनेशन हो जाएगी तब इस कुशन को एक बार और देख लेंगे जैसे अख़बार में कुशन बना रखा है वैसे हमने बनाया तो भारत का सबसे स्वक्षी शहर और मद्देप्रदेश का सबसे बड़ा इन दौर ये ऐसा शहर बना है जिसने COVID-19 वैक्सिन की पहली खुराग जितने बेनी फीसरी है उन सब को पहुँचा दिये समझे मेरी बात जबकि भुवनेश्वर 100% आबादी का टीका करन करने वाला भारत का पहला शहर लद्दाख 100% वैक्सिनिसन ये हो जाता है पहला यूटी क्या हो जाता है पहला यूटी लद्दाख चलिए आगे बढ़ते हैं काजी रंगा नेसनल पार्क का काफी हिस्सा ये डूब चुका है तो वहीं से कुश्यन बना है कि हाल ही में खबरों में रहे काजी रंगा नेशनल पार्क ये कहां पर इस्तित है तो याद रखीगा साथी काजी रंगा नेशनल पार्क ये भारत के असम राज्ये में इस्तित है काजी रंगा नेशनल पार्क भारत के असम राज्ये में देखो जहां पर हमें बहुत ज़्यादा करने की जोड़ते बहुत सारे राज्ये कवर हो जाएंगे समझे मेरी बात तो काजी रंगा नेशनल पार्क ये साती असम में हैं मद्धे प्रदेश के दस नेशनल पार्क हमने कल पढ़े थे समझे मेरी बात तो असम में हैं काजी रंगा नेशनल पार्क इसका 70% छेत्र ये बाढ़ में डूब गया है युनेस्को वर्ल्ल हेरिटेस साइट है, एक सिंग वाले गेंडे के लिए ये जाना जाता है, 70% हिस्सा इसका पानी में डूग गया है, और 1985 से ये युनेस्को का विश्व धरूहर इस्तल है, ये युनेस्को क्या है साती, विश्व धरूहर इस्तल हो जाता है, काजी रंगा जा रहा है इस सोर्स विक्सित किया जा रहा है डिजीटल कच्रा डिजीटल कच्रा ये कच्रे की समस्या से निपटने के लिए किस संस्थान द्वारा डिजीटल प्लेटफॉर्म इस सोर्स इसी तरह साती याद रखिएगा जो ये इलेक्ट्रोनिक कच्रा होता है इसके लिए भारत का पहला क्लिनिक, एलेक्ट्रोनिक कच्रे के लिए भारत का पहला क्लिनिक, ये मद्दे प्रदेश की राजदानी भोपाल में खुला था, तो IIT मदरास, IIT मदरास जो है साथी, याद रखिएगा, ये एक E-Source नाम का प्लेट फॉर्म विक्सित कर रहा है, जिसका मौलि है, ये डिजिटल कच्रे का निप्टान करता है, जो हम लोग ये लेप टॉप आदी, मुबाइल आदी की चीज़े है, ये जो डिजिटल, इलेक्ट्रोनिक सामन फैंक देते हैं, इसी को E-कच्रा कहा जाता है, क्या कहा जाता है, तो IIT मदरास, ये E-Source नाम का एक प्लेट विखसित कर रहा है, चलिए, आगे आ जाते हैं साती, भारतिये पैराइथलीट, इस वार पैराइथलीट ने कमाल कर दिया, दस मेडल, तो उसमें पूछा है, कि टोक्यो दोहचारवीस पैरालंपिक्स, मर्यपन थंगा वेलू, इन्होंने कौन से खेल में साती, रजत पदक जीता है, सिल्वर मेडल जीता है, तो याद रखिएगा, हाई जंप उची कूद, मर्यपन थंगा वेलू, इन्होंने साती, टोक्यो दोहचारवीस पैरालंपिक्स में, उची कूद में इन्होंने ये मेडल जीता है, मर्यपन थंगा वेलू, मर्यपन थंगा वेलू ने, टो 2020 पेरलंपिक में ये साथी उची कूद में रजत पदक या सिल्वर मेडल जीता है मर्यपन थंगावेलू 10 खिलाडी पतलब 10 हमारे पास पदक आई दो गोल्ड पांच सिल्वर तीन ब्रोंज दो पांच तीन तो आप यह कह सकते गोल्ड और सिल्वर जोडा गोल्ड और ब्रों तो दो पांच तीन गोल्ड की बात करें सुमित अंटिल हर्याना जैवलिन भाला फैक और अवनी लखेरा शूटिंग राजस्थान चलिए सिल्वर की बात करें भावीना पटेल टेबल टैनिस गुजरात निशाद कुमार हाई जंप हिमाचल प्रदेश सुमित अंटिल अव गुजरात निशाद कुमार हाई जंप हिमाचल प्रदेश योगेस कठूनिया यह पांच जो सिल्वर हैं इनमें निशाद भावीना उसके बाद में योगेस डिसकस्थरो दिल्ली डेवेंद्र जाजरिया राज्तान जाला भाला फैक और मर्यपन थंगावेलू हाई जंप तमिल नाडू जबकि तीन जो ब्रोंज में डालाएं सुन्दर सिंगुजर जैवलीन थ्रो तो जैवलीन थ्रो में एक गुल्ड एक सिल्वर एक ब्रोंज सिंग राज अधान शूटिंग हरियाना और शरद कुमार हाई जंप बिहार तो हाई जंप में भी आप यह कह सकते हो कि हाई जंप में दो सिल्वर हाई जंप में कितरे सिल्वर है दो सिल्वर और एक हो जाता है आपका ब्रोंज जबकि शूटिंग में एक हो जाता है आपका क्या नह में ब्रोंज और एक हो जाता है शूटिंग में गोल्ड मेडल तो सुमित अंटिल हरियाना इन्होंने भाला थंगा वेलू सुंदर सिंगूजर सिंगराज अधाना और शरद कुमार इन्होंने साथी ब्रॉंज मेडल कुल दस मेडल दो पांच और तीन 2012 लंदर पेरालंपिक्स में एक मेडल 2016 रियों में चार और साथी अब 2021 टोकियो 2020 पेरालंपिक्स में कुल मिला के दस मेडल इसको कह सकते हैं कि भारत के पेरालंपिक पेरालंपियन जो हैं वो कड़ी मेहनत कर रहे हैं भारत के लिए मेडल लाने के लिए चलिए आ गया जाते हैं किस राज्य अत्वा केंशाचित प्रदेश में 18600 फिट की उचाई पर दुनिया की सबसे उची मोटर योग्य स सबसे जादा जहां पर सबसे उची वाहन चलाए जा सकते हैं या आप यह कह सकते हैं कि आप गाड़ी वगएरा चला सकते हैं लग्दाख में 18600 फिट की उचाई पर ले को पेंगों जील से जूड़ती है दुनिया का सबसे उचा मूविंग ठीट मूवी ठीटर जहां पर फ 13300 फिट की उचाई पर जहां पर साती उमलिंग लाहे वहां पर भी एक रोड यगस्त के शुरुवात में नों ने खोली थी बॉर्डर रोड और्गिनाजेशन में आगया जाते जेवी मौहापात्रा जेवी मौहापात्रा सीबीडीटी सेंट्रल बोर्ड ऑफ डारेक्ट ट देते हो जैसे इंकम टेक्स बैइंकम टेक्स जो होता है उसे आप सरकार के खाते में डारेक्ट जमा करवाते हो तो इसको डारेक्ट टेक्स बोलते हैं इसी तरह कॉर्पोरेट टेक्स जिसको निगम कर बोलते हैं कॉर्पोरेशन टेक्स जो कंपनी आधी पे करती हैं यह क्य अंदर सरकार को देता है जैसे जीएश्टी जैसे जीएश्टी आदि जो होते हैं ये इंडारेक्ट या एप्रत्यक्ष कर होते हैं तो जे भी महापात्रा CBDT के नई अध्यक्ष CBDT Central Board of Direct Texas के नई अध्यक्ष Amazon India जो Amazon नाम की कमपनी है इसका जो इंडिया वाला हिस्सा है इंडियन उसने कारिगर मिला सुरू किया है Tribes India ये आदिवाशी जो सामान होता है उसकी विक्री करने के लिए जाने जाते हैं Amazon 1994 में बनी थी तब इसका नाम वह करता था केडिवरा इसके एक्जेक्यूटिव चेर्मेन जेफ बिजोस है जबकि वर्तमान CEO 5 जुलाई से एंडी जैसी हो जाते हैं एंडी जैसी क्या हो जाते हैं इसके वर्तमान CEO हो जाते हैं अमेजन कंपनी याद रखेगा साथी ट्राइब्स इंडिया के साथ कारिगर मिला तो कुछिन पूछेगा कि कारिगर मिला यह किस टैक जाइंट या किस बड़ी कंपनी ने लौंच किया है तो ट्राइब्स इंडिया के साथ मिलकर अमेजन इंडिया ने यह कारिगर मिला सत्रे देश इसमें भाग ले रहें रूस के साथ जिसमें भारत भी एक होगा इस exercise का नाम होगा जापेड और इसमें भारत के और से नागा रेजिमेंट भाग ले रही है भारत के और से नागा रेजिमेंट इसमें भाग ले रही है भारत के और से नागा रेजिमेंट के फोज इसमें भाग ले रहे जापेट 2021 कितने सत्रे देशों की है सत्रे देशों की एकसरसाइज है जिसमें भारत तीन से सोले सितंबर तक रूस के एक निजनी नाम की जगा है वहाँ पर यह आयोजित की जा रही है रूस में याद रखिएगा इंद्र एकसरसाइज भी रूस में युजित की गई इंद्र एकसरसाइज भी कहां पर युजित की गई है यह भी साथी रूस में युजित की गई है यह एकसरसाइज भी रूस में युजित की गई है बिलकुल सही इसके लाभ आप यहां पर कह सकते हैं कि एक साथ भी एकसरस अरव, अल मोहिद अल हिंदी, 2021, अल मोहिद अल हिंदी, 2021, ये साउध एरब के साथ, जबकि सयुक्त अरव अमिरात के साथ, जायत तलवार, जायत तलवार, आगे आ जाते हैं, साथ मंतरी काम के दोरान, ब्रेक लो, तो आप योगा कर सको, इसके लिए योगा ब्रेक, वाई ब्रेक नाम की एक एप्लिकेसन लाँच करेंगे, वाई ब्रेक नाम की एक एप्लिकेसन लाँच करेंगे, भारत के साथ मंतरी मिलकर, ये एप्लिकेसन जो बनाई गई है, इसमें पोस्चर होंगे योगा के जो कैसे योगा किया जाए अगर आप काम के दौरान ब्रेक लेना चाहते हैं वाई ब्रेक एप इसको सात मंत्री जिसमें केंद्रीय आयूस मंत्री योगा मंत्राले जो होता है जिसके अंत्रगत सर्वानंद सोनोवाल उसके लावा स्वास्ते मंत्री मंसुक मंडाविया कानून और न्याय मंत्री किरणरी जीजू सूचना प्रसारण खेल एबम युवा मामलों के मंत्री अरुणाग ठाकुर विज्ञान और प्रद्योगे की राज्य मंत्री जितंदर सिंग पर्येटन और संस्कृति मिनाग चिलेखी और आयो समुझ पारा कालू भाई यह राज्य मंत्री हैं इन्हों नहीं यह साथ मंत्री मिलके लौंच करेंगे वाई योगा मतलब जिसको आप यह कह सकते हो कि योगा ब्रेक एप योगा ब्रेक एप आगया जाते हैं अफरीकी मूल के लोगों के लिए अंतर राश्टे दिवस जो अफरीकी डिसेंट के लोग हैं अला कि कहते हैं कि सारे के सारे मानव अफरीका से निकलें यह 31 अगस्त को मनाया जाता है यह का मनाया जाता है साथी 31 अगस्त को मनाया जाता है अफरीकी मूल के लोगों के लिए अंतर राश्टे दिवस अब थोड़ा सा आप लोग समझेगा थोड़ा सा यहां पर रिवीज अलमुहेद अलहिंदी ये किसके साथ होती है अलमुहेद अलहिंदी चलिए काजिंद पांच एक्सरसाइज किसके साथ हुई है खंजर आठ एक्सरसाइज ये किसके साथ हुई है खंजर आठ दस्तिलिक एक्सरसाइज ये किसके साथ हुथ है दस्तिलिक एक्सरसाइज ये किसक साथ होती है उसके बाद में जायत तलवार जायत तलवार एक्सरसाइज जायत तलवार एक्सरसाइज इसके बारे में आपको बताना है जैपेड एक्सरसाइज जैपेड दो हजार एक्केस जैपेड दो हजार एक्केस ये किस Ñबी मॉहपात्र दौर जे अंग चुके करके जो कि लद्दाक के हैं यह किस वज़ए से चर्चा में थे यह जुद इंटरनेशन अस्टानोमिकल यू Hoş Company कहां इसका Headquarter है ये भी आप सभी लोगों को बताना है रोबो बेंक की लिष्ट में डेरी कमपनी सबसे बड़ी डेरी कमपनी सबसे बड़ी अमूल का इस्थान क्या है अमूल के बारे में जानकारी भारत में प्रती व्यक्ति दूद कैसे है प्रती व्यक्ति दूद कितना सुप्रीम कोट के बारे में लग्दाग के बारे में सुप्रीम कोट के बारे में यह आपको बताना है हाइस्ट मोटोरेबल रोड हाइस्ट मोटोरेबल रोड मोटोरेबल रोड इसके बारे में इसोर्स ये कौन बना रहा है किसे निपटने के लिए इसोर्स ये कौन बना रहा है आपको ये भी बताना है कि ये किस्से निपटने के लिए बनाया जा रहा है ये किस्से निपटने के लिए साथी बनाया जा रहा है पैरलंपिक्स में भारत की इस्थिती ये भी आपको बताने है पैरलंपिक में भारत की इस्थिती क्या है ये भी आपको बताने है साथी भारत की इस्थिती क्या है ये किस्से संबंदित है वाई ब्रेक एप ये किस्से संबंदित है 31 अगस्त को कि लोगों का दिन मनाया जाता है 31 अगस्त को कि लोगों का दिन मनाया जाता है आगया जाते साथी कारिगर मिला ये किस कंपनी का सिष्टम में कारिगर मिला ये कौन सी कंपनी किस के साथ मिलकर आयूजित कर रही है पंकज कुमार सिंग ये किस पदपर इनकी न्युक्ती हुई है संजे अरोडा ये किस पेरामिलिटरी फोर्स के डीजी बने है संजे अरोडा ये किस पेरामिलिटरी फोर्स के डीजी बने है आगया चाहता है NCRT की स्थापना कब हुई है और इसके मुखिया कौन है बिम्श्टेक के बारे में आपको बताना है बिम्श्टेक के बारे में आपको बताना है सिक्स्थ ए इस्टन एकोनोमिक फोरम कहां पर कौन इसके मैजबानी कर रहा है कहां पर और कौन इसके मैजबानी कर रहा है बिम्श्टेक के बारे में ये भी आपको बताना है बिलकुल सही गोबा सुप्रीम कोर्ट और लद्दाख ये तो आपको बताना है कि लद्दाख के पशुपक्षी कौन बने हैं तो देखिए ये सौधी अरव कजाकिस्तान किर्गिस्तान उज्वेकिस्तान UAE ये तो इतना बढ़ा का है बता दिना लद 66 रिसी के सेनापती त्रुभुबंदास पतेल संस्तापक संजिया रोडा ITPP पंकज कुमार सिंग ब्स एफ एफ रूस व्लाडी वोश्टोक में कारिगर मेला अमेजन ट्राइबस इंडिया के साथ अफ्रीकल लोगों का दिन वाई ब्रेक एप सात मंत्री काम के दोरान ब्रे से पहले भारती है डेरी कंपनी लेक्टेलिस फ्रांस की नंबर एक अमूल अठारवे नंबर पर अठारवे नंबर पर इस तरीके से यह आपका हो जाता रिवीजन अब और ज्यादा डीपली रिवीजन जो मैंने एक्स्ट्रा चीजे कराई है उसके लिए हमारे टेलिग्रा है कि जितना भी मैंने पढ़ाया है इसमें से टॉप 300 कुषिन लगा के हम इसके प्रेक्टिस करते हैं आज है दो सितंबर और आप सभी जानते हैं भी सुबह दो सितंबर आज सुबह नो बजे आपके ग्रामिड विकास का पहला चैप्टर भूमी मापन शुरू हो जाएगा लेकपाल के लिए इसको देखना मत बूला ग्रामिड विकास भूमी मापन यह आपका साती शुरू हो जाएगा भूमी मापन क्या हो जाएगा यह शुरू है आज से तो आप लोग इस क्लास को छोड़ना मत यह आपकी बहुत इंपोर्टेंट क्लास है दो सितंबर शाम से तंबल लेकपाल का ठेवरी बैश सुबह 11 बजे विजेता बैश उसको देखना बिल्कुल भी न भूले यह रात को 10 बजे संजी सर मिक्स इसमें साइंस वागरा भी ले ले लेते हैं बहुत बढ़ीया रिवीजन कराते हैं और जबरदस्त अगर कोई मनसे डेली क्लास ले झाल लेता है। तो आप लोग उसे एक रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग इसने सब्सक्राइब नहीं किया हो अपने झाल को परता आप अप अपने ज़एक्यों पर को अभी आप कर लीजी जो आप लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक जरूर करके जाना इसस उनने मिलता है शेयर जरूर करने इसका लिंक बच्चा बाकी आप लोग बस कमेंट बहुत कम करते हो अगर आप कमेंट बेसक आप लोग कम देखने हो लेकिन कमेंट जरूर करके जाओ क्लास आपको कैसी लग रही है जिससे मुझे भी पता चले कि मैं जो एक अच्छा भी लग आप उन्हें जरूर लीजेगा जिससे हमें मजबूत होने में मदद मिलती है बाकी मेहनत कीजिए मेहनत का कोई विकल्प नहीं है और मेहनत एक कैसी चीज है हमेशे आपको देखे जाएगी समय लेगए आपका लेकिन वह समय आपको कुछ बना जाएगा और हम सब का लक्ष पादी वहां भी मिलता है और अपने टेलिग्राम पे गुल्डन आर्मी परिक्षागरिन सब पेविसका प्रीडिएफ अविलेबल होता है मेरा हैंड रेटेंग बाकी इसमें पॉलिटी जोग्रफी जहां भी चीजह आती है कलास संस्कृती निरत्य यह समय मिक्स करके चलता नेशनल पार्क वगेरा अगर आप रेगुलर रह रहे हैं और अगर आप इसके नूर्स बना रहें तो आपको मेरी विचार में कोई परिशानी नहीं होनी चाहिए या होगी कोई परिशानी नहीं होगी न तो बढ़िया लगी तो ऑफलाइन कमेंट करकी जरूर बताना बाक एलाइन करकी जरूर 누ुग फिसका हैं मょमल मे परिश परिशन और जगर आपर एक बाका परिवजी नहीं हो खेंए या परिज़ रहें और आप कमेंटु झाल झाल